हेलो बेटा, आज पेपर आया हुआ है NEET 2020 का। पेपर बड़ा ही आसान है। हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं MECHANICS के क्वेश्चन। हम लोग यूनिट वाइज आप लोगों को रिकॉर्ड कर रहे हैं। सबसे पहले मेरे पास जो पेपर है E1, इसमें MECHANICS का जो 143 क्वेश्चन है GRAVITATION से आया हुआ है। बड़ा ही आसान क्वेश्चन है, मैंने हिंट लिखी है, आप इसको समझ सकते हो। इस क्वेश्चन के अंदर यदि आप देखोगे तो बॉडी का वेट दिया है। वेट मतलब क्या होता है? Normal reaction, simply 72 newton of the surface of the earth. यहां पर कितना दिया है? 72। इस क्वेश्चन के अंदर what is the gravitational force on it at a height equal to half of the radius of the earth. मतलब यहां से हमें h/2 मतलब r/2 पर जाना है। आप लोगों को पता है ऊपर जाने पर हाइट की वैल्यू क्या है, जी की वैल्यू क्या होती है? डिक्रीज। इसका फॉर्मूला आप लोगों ने देखा है G1 plus h by r whole square. यदि मैं m का मल्टीप्लाई कर दूं तो ये वेट हो जाएगा सिंपली। तो हमें ये फाइंड करना है mg effective, ये हमें पहले से पता है 72, 1 प्लस h की वैल्यू कितनी है r/2 r whole square, इससे कैंसिल, ये 3/2, 3/2 का स्क्वायर करोगे तो 9/4, 4 ऊपर जाएगा, ये 8 बार, तो 32 आंसर आ रहा है 32 न्यूटन। मेरे वाले ऑप्शन सेकंड है, आप लोग अपने वाला देख सकते हो। हेलो बेटा, इसमें से सेकंड जो क्वेश्चन आया है 145, ये SHM से आया हुआ है। क्वेश्चन के अंदर पूछा जा रहा है phase difference between displacement and acceleration. आप लोगों को पता है डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन क्या आई थी, ए साइन ओमेगा टी, और एसेलरेशन याद है a omega square sine omega t. यदि मुझे कंपेरिजन करना है तो सबसे पहले माइनस हटाना पड़ेगा यहां से, और माइनस कैसे हटाएंगे? ओमेगा टी प्लस पाई। अपन को साफ दिख रहा है दोनों के बीच में फेज डिफरेंस कितना आ रहा है, पाई। तो आंसर क्या आएगा? पाई। मेरे वाले पेपर में क्या आंसर आ रहा है? फर्स्ट। आप अपने वाले में देखो बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें आया हुआ है लीस्ट काउंट। इसको मैंने आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन यदि आप लोगों ने यूट्यूब पे देखे हो तो ये वाला क्वेश्चन मैंने आप लोगों को क्लास के अंदर करवाया है, यूट्यूब पे डला हुआ है, सीधा सीधा आया हुआ है। इस क्वेश्चन के अंदर पिच पूछी गई है। आपको याद है लीस्ट काउंट का फॉर्मूला क्या होता था? Pitch upon number of division. याद आया कुछ? Number of division. इस क्वेश्चन के अंदर लीस्ट काउंट दिया है 0.01 mm। मैंने ऑप्शन देखा mm में आ रहा है, इसलिए अपन को कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है। पिच पूछी जा रही है और इस क्वेश्चन के अंदर नंबर ऑफ डिवीजन दिया है 50, तो यहाँ पे पिच कितनी आएगी? कैलकुलेशन आता है, इसको करो जल्दी से, तो ये आएगा 0.5 mm। मेरे वाले पेपर में थर्ड वाला ऑप्शन आप इसके हिसाब से देख लेना। बेटा ये वाला क्वेश्चन MECHANICS से आया है, सेंटर ऑफ मास से। बड़ा ही आसान क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन के अंदर टू पार्टिकल्स दिए हैं आपको, एक का मास दिया है 5 kg और दूसरे का दिया है 10 kg। आपसे पूछा जा रहा है इसके बीच का सेपरेशन कितना है, 1 मीटर। कोऑर्डिनेट आता है इसको 0, 0 1, 0। आप लोगों ने ध्यान से पढ़ा हो तो इसका सेंटर ऑफ मास यहां से हमें फाइंड करना है। तो सेंटर ऑफ मास का फॉर्मूला याद है, m1x1 plus m2x2 upon m1 plus m2। 5 into 0 क्योंकि इसका x कितना है 0 प्लस 10 इंटू Upon m1 plus m2। दिमाग में कैलकुलेशन चाहिए, ये 0, 10 upon 15, 2 by 3, 0.67 metre, 67 centimetre. Answer check करो, मेरे वाले पेपर में थर्ड वाला ऑप्शन है। बेटा ये वाला क्वेश्चन टॉर्क पूछा जा रहा है, आप इसको वेक्टर का भी समझ सकते हो, ROTATION का भी समझ सकते हो। आप लोगों ने 11th class में फॉर्मूला पढ़ा था, torque equal to R cross F। F cross R नहीं होता, आर क्रॉस एफ होता है। इसमें डायरेक्शन में बेवकूफ बना रहे, आर क्रॉस एफ। इस क्वेश्चन के अंदर आर को यदि ध्यान से देखो, क्वेश्चन कौन सा है, हाँ 148 ये वाला। इसमें यदि आर को आप देखो तो दिया है 2k cap और फोर्स दिया है 3j cap. आपको याद है जल्दी से आई जे के, हमें क्या चाहिए, आर क्रॉस एफ। दिमाग चल रहा है, यदि भूल गए 6 k cross j, k cross j, ऐसे में प्लस होता था, ऐसे आने पे क्या होगा माइनस, तो ये होगा माइनस आई कैप। आप देखो 33 सेकंड में क्वेश्चन हो रहे हैं, यदि आपके कंसेप्ट क्लियर है, इसका आंसर आ रहा है थर्ड। नोट करो फास्ट। बेटा ये वाला क्वेश्चन NLM से आया हुआ है, बड़ा ही आसान क्वेश्चन, इससे आसान क्वेश्चन मैंने लाइफ में NEET में नहीं देखा। याद है ये नीचे जाएगा ये ऊपर जाएगा, एक्सेलरेशन का शॉर्टकट क्या होता है, total force upon total mass. Total force 6g minus 4g upon total mass, ये कितना होगा 2g, ये होगा 10, 5 g by 5। मेरे वाले पेपर में आंसर आ रहा है इसका, क्वेश्चन कहां पर है ये, हाँ ये वाला है 160 क्वेश्चन है ये, जी बाई 5 आंसर आ रहा है थर्ड, आपके अकॉर्डिंग जी बाई 5। नोट करिए बेटा ये वाला क्वेश्चन इलास्टिसिटी से आया है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। एक कोई इस क्वेश्चन के अंदर वायर दिया है, उसकी लेंथ कितनी है एल, इस पे जब हम ब्लॉक को हैंग करेंगे तो इसका लेंथ क्या होगी इंक्रीज, इसकी लेंथ कितनी हो गई L1। आप मुझे बताओ इसमें एक्सपांशन कितना हुआ delta L, L1 minus L। आपको याद है गामा क्या होता था, स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन। स्ट्रेस क्या होता था याद करो, F upon A, change in length upon original length, force mg, original length L, area L1 minus L। इससे आसान क्वेश्चन कभी देखने को आपको नहीं मिलेंगे। मेरे वाले पेपर में इसका आंसर है फोर्थ, जल्दी से नोट करो। इससे आसान MECHANICS का क्वेश्चन कभी नहीं देखोगे। Find the dimension of stress. अभी आप लोगों ने प्रीवियस क्लास क्वेश्चन में पढ़ा था स्ट्रेस क्या होता है, फोर्स अपॉन एरिया। फोर्स याद है प्रेशर और ये स्ट्रेस में क्या अंतर बताया था, प्रेशर एक्सटर्नल, स्ट्रेस इंटरनल। मैं अभी नॉलेज की बात नहीं कर रहा हूं, सिर्फ अपन को कैलकुलेशन करना है। आंसर बोलो जल्दी से देख के, वैसे तो बहुत सारे लोगों को याद भी होता है। मेरे वाले पेपर में इसका ऑप्शन जो टैली कर रहा है वो फोर्थ नंबर का।
बेटा ये वाला क्वेश्चन मोशन इन 1D से आया है, मोशन अंडर the gravity. इस क्वेश्चन को ध्यान से देखो तो किसी भी हाइट से एक पार्टिकल को प्रोजेक्ट किया 20 मीटर पर सेकंड। इस क्वेश्चन के अंदर दिया है कि 80 मीटर पर सेकंड से स्ट्राइक कर रही है। Find height of the tower. क्या लगाना चाहिए बताओ जल्दी से। V square equal to U square plus 2AS। V minus minus का स्क्वायर करोगे plus U plus G minus H minus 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 plus, calculation में खेल जाओ। 20h ये कितना होता है 6400 माइनस ये कितना होता है 400, कितना बचेगा 600, 6000 सॉरी। तो इससे 20 से कितने बार कैंसिल होता है जल्दी बताओ मुझे, ये कितने बार होना चाहिए 300 मीटर। मेरे वाले क्वेश्चन में आंसर इसका आ रहा है फोर्थ, नोट करो।